हेलो फ्रेंड्स, वेलकूम टू माई चैनल, आज मैं आपके साथ अपनी एनॉमली स्कैन की रिपोर्ट शेयर करने जा रही हूँ, जो एनॉमली स्कैन होता है वो प्रेगनेंसी के 18 से 21 वीक के बीच में करवाया जाता है, लेकिन इसे अगर 19 से 20 वीक के बीच में करवाया तो और भी अच्छा होता है, इसमें बेवी की ग्रोथ का, प्लेसेंटा की पोजिशन का, और बेवी के ओगन्स डेवल्प होए हैं या नहीं, इसके बारे में पता चलता है, और इसके साथ ही हमें इस स्कैन से बेवी के वेट के बारे में भी पता चलता है, एनॉमली स्कैन को ल से रिपोर्ट चेक करवाते हैं तो डॉक्टर के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो हमें पूरी पढ़कर सुनाएं इसलिए हम इसे घर पर कैसे पढ़ सकते हैं यह मैं आज आपको बताऊंगी तो इस स्कैन में हमें एक्सपेक्टर डिलिवरी डेट चोकि हमार एलमपी होता है उसके अकॉर्डिंग पता चलता है और बेवी के अकॉर्डिंग की कितनी जैस्टेशन एस है उसके बारे में भी पता चलता है जिस टाइम मैंने यह स्कैन करवाया था उसने बेवी 19 वीक 5 डेज का था तो 20 वीक में मैंने यह स्कैन करवाया था और आगे है फीटल पैरमेटर अब बेवी के बारे में यह बताया हूँ है बीपीडी यानि की वाई पैरिटल डायमेटर जो की फीटल का साइज है वो 4.81 सेंटीमेटर है इसके बाद एचसी दे रखा है जिसका मतलब है है एट सर्कॉंफरेंस जो की वेवी के पेट के बारे में है तो इस तरह से सबको कंबाइन करके जो वेवी है उसका वेट निकाला है EFW यानि कि एस्टीमेटर फीटल वेट जो की 323 ндरप्लस माइनस 48 ग्राइमस है यानि की 323 मैं 48 ग्राइमस जादा भी हो सकता है या फिर 48 ग्रामस कम भी हो सकता ह यह जो वेट है फीटल का यह 300 ग्राइम के ऊपर ही होना चाहिए अधरवाइस हमें अपने खाने पीने पर ध्यान देना चाहिए जिसे कि बेवी का वेट जो है वो सही हो जाए बेवी के वेट के अलावा हमें इस स्कैन से फीटल हर्ट रेट FHS के बारे में भी पता चलता है जो कि मेरे बेवी की इस स्कैन में 146 BPMI है जो फीटल हर्ट रेट होती है वो चेंज हो सकती है वो आगे या पीछे भी उसकी वैलू आ सकती है लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि 150 से उपर जो होती है वो गर्ल होता है और जो 150 से नीचे हर्ट वीट आए तो बॉइ चायल होता है लेकिन इसमें कोई भी सचाई नहीं है लेकिन मेरे बेवी बॉइ के टाइम पे जो फीटल हर्ट रेट है वो 145 से 150 के बीच में ही रहता था इसके अलावा इस कैन में भी एस्ट स्कैन में बताया गया है जो की मेरे रिपोर्ट में नॉर्मल है इस स्कैन में बेवी के फेस को अच्छे से एक्जामिन किया जाता है इस स्कैन को करवाते हुए काफिस में भी लग सकता है क्योंकि मेरे केस में भी जो मेरा बेवी है उसने अपने पोजिशन बैक साइड में फेस कर दिया था अपनी पोजिशन चेंज कर ली थी जिसके बज़से जो रिडियो लॉजिस्त है वो मेरे बेवी को जो नेजल वोन है उसे नहीं देख फाये थे तो बेवी ने अपना जो फेस था वो ऊपर की तरफ आदे गंटे के बाद लगवग किया था तो मुझे इस स्क बडसे रिपोर्ट में यह लखा हुआ है इसके इलावा थोर्यक्स यानि कि जो बेवी की चैस्ट होती है उसमें फोर चैमवर सार विज्यक्स staff टाइस लिखा है यहनी कि जो भूव हर्ट होता है यह सब जो ह estos को आप सरे आर्टרियस होती है लंग्स होते हैं वो सब कुश्य जो है इसमें normal दिखाया गया है और abdomen में भी stomach, kidneys, liver, urinary bladder यह सब भी normal है और upper and lower limbs, umbilical cord और spine जो है वो सब normal है और जो placenta था वो posterior था posterior यानि कि baby के आगे इसकी position anterior हो सकती है यानि कि baby के फंडल हो सकते है यानि कि baby के ऊपर और low lying हो सकता है यानि कि baby के नीचे की side और जो fetus है यानि कि baby जो है वो उसकी presentation सेफवा लिक एनिकी a quotidien वो नीच एक है BMW जो आप बीच या जुआ सब्सक्राइब हो早jähr यानिकि अब्रीच में जो बेवी का हेट होता है ल Sophia खि up इस उपर की साइड होता है और टांसवश में बेवी साइडबेस होता है चाहिए बेवी की जो umbilical cord थी वो around the neck थी जो कि baby movement के साथ इसकी position change हो जाती है कुछ लोग ये भी कहते हैं अगर placenta posterior हो तो baby boy होता है लेकिन इसमें कोई भी सचाई नहीं होती है और placenta की position कोई भी हो सकती है तो मेरी report का यही opinion था कि baby जो था वो सेफालिक presentation में था और बेवी के neck के around जो था वो placenta एक loop में था placenta यानि कि जिसे हम आँभाशा में आवल कहते हैं वो बेवी के neck के चारों तरफ एक loop में था और साथ ही low lying placenta था तो low lying placenta में किस तरफ से अपनी care करनी चाहिए और यह क्या होता है वो अपनी next वीडियो में मैं आपके साथ discuss करूंगी तो यही थी मेरी आज की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe जुरूर कीजिए thank you